देश की राजधानी Delhi में RERA यानी कि realestate regulatory authority के एक नोटिफिकेशन आने के कारण बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है। Delhi में बन रहे builder floors के बिल्डर्स की टेंशन बढ़ गई है। अब बात आती है ऐसी क्या नोटिफिकेशन है, ऐसे क्या ऑर्डर्स पास किए हैं जिसके कारण Delhi में हलचल मची हुई है। तो आज हम इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। सो हेलो एवरीवन, आप सभी का welcome है हमारे यूट्यूब चैनल K Buyers Club में और मैं हूं शिल्पी श्रीवास्तव। जैसा कि आप सब जानते हैं, आप हमारे चैनल पे देख सकते हैं इंडिया के one of the best properties की वीडियोस, चाहे कमर्शियल हो या फिर रेजिडेंशियल। तो आज बिल्कुल हॉट न्यूज़ के साथ मैं आई हूँ आप सभी से बात करने के लिए, क्योंकि खबर ही कुछ ऐसी है कि मार्केट में हलचल मची हुई है। Delhi में ज़्यादातर आपको builder floors देखने को मिल जाएंगे। Delhi के ऐसे बहुत सारे एरियाज़ हैं, चाहे मैं पोज एरिया की बात करूं, चाहे मैं Delhi के अनऑथराइज कॉलोनीज़ की बात करूं, यहाँ पे builder floors का चलन काफ़ी ज़्यादा है। आप देखते हैं जैसे कि लक्ष्मी नगर, उत्तम नगर, द्वारका मोड़, मायापुरी, ऐसे कई सारी जगह हैं Delhi में जहाँ पे बिल्डर्स अपने builder floors बनाकर उसका प्रॉफिट कमाते हैं। 100-100 मीटर के प्लॉट पे वो कम से कम 8 से 9 यूनिट्स बना के सोल्ड आउट करते हैं और प्रॉफिट कमाते हैं। लेकिन अब Delhi RERA अथॉरिटी ने अब कुछ रूल्स पास किए हैं जिसके अकॉर्डिंग बिल्डर्स अपने builder floors बना सकते हैं। अब RERA अथॉरिटी ने एक नोटिफिकेशन निकाला है जिसके तहत अब जितने भी builder floors बनाए जाते हैं लिमिटेड प्लॉट साइज पे एक लिमिटेड यूनिट्स ही बन पाएंगी। अगर हम बात करें किस तरीके से, तो, तो स्क्रीन पे मैं आपको जल्दी जल्दी ये चीज़ समझा देती हूँ कि 50 मीटर का अगर प्लॉट साइज है तो उसके ऊपर builder सिर्फ और सिर्फ 3 फ्लोर ही बना सकता है और वहाँ पे इंडिपेंडेंट यूनिट्स होंगे, यानी एक फ्लोर पे सिर्फ एक यूनिट ही होगा। इस तरीके से 3 फ्लोर बनेंगे यानी 3 यूनिट आएगा। बात करें 50 मीटर से लेके 100 मीटर तक के प्लॉट पे सिर्फ और सिर्फ 4 यूनिट बनाना ही अलाउड है। 101 मीटर से लेकर 250 मीटर तक मात्र 4 यूनिट्स बनेंगी। 250 मीटर से लेकर 750 मीटर तक 5 यूनिट्स ही बना सकते हैं आप builder. 750 मीटर से लेकर 1000 मीटर तक मात्र 7 यूनिट्स बनाई जाएंगी। 101 मीटर से लेकर 1500 मीटर तक के प्लॉट साइज पे मात्र 7 यूनिट्स बनाई जाएंगी। अगर आप देखोगे आपके आसपास जितने भी builder floors होंगे 1500 मीटर के प्लॉट साइज पे मैक्सिमम अगर मैं बात करूं तो बिल्डर्स 15-15 यूनिट बना के बेचा करते थे और प्रॉफिट कमाया करते थे। लेकिन अब ये रूल्स आ गई हैं कि मात्र 7 यूनिट ही बना पाएंगे। 1501 मीटर से लेकर दो बाईस सौ पचास मीटर तक के प्लॉट साइज पे मात्र 10 यूनिट्स बना पाएंगे और 2250 मीटर से लेकर 3000 मीटर तक के प्लॉट साइज पे अब मात्र दस यूनिट ही बना करेगी। तो यानी कि अब बिल्डर्स की थोड़ी सी प्रॉब्लम्स बढ़ चुकी है, यानी कि जहां वो हज़ार हज़ार मीटर के प्लॉट साइज पे पंद्रह पंद्रह यूनिट बना के सोल्ड आउट करते थे, अब वो नहीं कर पाएंगे। आपने Delhi के कई सारे एरियाज देखे होंगे, फॉर एग्जांपल लक्ष्मी नगर, मायापुरी, इवन मैं बात करूं तो आपका उत्तम नगर, द्वारका मोड़, इसके साथ साथ पोज एरिया की बात करें तो वसंत कुंज, इन सभी एरियाज में builder floors का चलन सबसे ज़्यादा था और बिल्डर्स बहुत ज़्यादा प्रॉफिट कमाते थे इन सभी से। लेकिन अब इस RERA के एक नोटिफिकेशन के कारण Delhi में हलचल मच चुकी है। यानी कि अगर मैं बात करूं कि ये किस तरीके से इफ़ेक्ट करेगा बिल्डर्स के ऊपर या फिर लोगों के ऊपर कि अब किस तरीके से वो खरीद पाएंगे, तो जाहिर सी बात है पहले अगर हम चार फ्लोर देखें तो builder चार फ्लोर्स बनाते थे, चार फ्लोर पे ज़्यादा ज़्यादा यूनिट्स बन जाते थे। अगर सौ गज का सौ गज का प्लॉट साइज़ है तो उसके ऊपर एक फ्लोर पे दो यूनिट पचास पचास गज के बन जाते थे, चार फ्लोर तक यानी कि आपके सीधा का सीधा आठ यूनिट्स बन जाते थे। तो क्या होता था, बिल्डर्स आठ यूनिट सोल्ड आउट करके प्रॉफिट कमाता था और जो लोग खरीदते थे उनको भी थोड़ा सा कम रेट पे वो प्लॉट फ्लैट्स मिल जाया करते थे। लेकिन अब बिल्डर्स क्या करेंगे कि अब अगर इंडिपेंडेंट यूनिट बना रहे हैं एक फ्लोर के ऊपर तो जाहिर सी बात है उसके प्राइस बढ़ जाएंगे। वो आठ यूनिट का जो मार्जिन वो निकाला करते थे अब वो मात्र चार यूनिट बेचकर अपना मार्जिन निकाला करेंगे। तो यह जाहिर सी बात है प्राइस डबल हो जाएगा, रेट्स बढ़ जाएंगे और रजिस्ट्री भी बंद हो चुकी है, जिसके कारण और भी टेंशन बढ़ सकती है आगे चल के कि जिसने खरीद रखा है, जिसके रजिस्ट्री चल रही थी या होने वाली थी, उन पे क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो मार्केट बेसिकली अभी मार्केट में बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है इस न्यूज़ के कारण। अब देखा जाए तो 2008 में ही कुछ रूल्स सुप्रीम कोर्ट ने निकाल दिए थे कि 50 मीटर के प्लॉट साइज़ पे मात्र तीन यूनिट ही बनाना अलाउड है। लेकिन बिल्डर्स को यही था कि नक्शा जब पास कराते थे तो तीन यूनिट का ही कराते थे, लेकिन बाद में नक्शे में चेंजेस करके वो उन प्लॉट्स को वो उन प्लॉट साइज़ पे अपने मन के अकॉर्डिंग यूनिट्स बनाकर उसको बेचा करते थे और प्रॉफिट कमाया करते थे। लेकिन अब ये चीज़ें नहीं होगी। और 1500 गज 1500 मीटर की बात करूं, उस प्लॉट साइज़ पे जो वो 15-15 20-20 यूनिट बना के बेचा करते थे वो अब नहीं होगा। यानी कि अब लिमिटेड साइज प्लॉट साइज़ पे लिमिटेड यूनिट बना करेंगी और उसके अकॉर्डिंग ही नक्शा पास हुआ करेगा। तो अब जाहिर सी बात है कि जो होम बायर्स हैं थोड़ा घर खरीदना उनके लिए एक्सपेंसिव हो जाएगा, क्योंकि अब इंडिपेंडेंट फ्लोर्स मिला करेंगे या फिर इंडिपेंडेंट यूनिट्स मिला करेंगी या फिर आपको आप देखोगे तो आपको कम लो डेंसिटी देखने को मिलेगी उन जगहों पे। तो ज़ाहिर सी बात है फैसिलिटी तो आपकी बड़ी ही है, लेकिन बिल्डर्स तो अपना मार्जिन निकालेंगे ही कहीं ना कहीं से। तो इस तरीके से आपका प्राइस हो सकता है आसमान छुए और रेट्स बिल्डर्स बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे इन यूनिट्स का, प्राइस का, तो बहुत ज़्यादा मुश्किल आने वाली है। हाँ, अगर आपको ख़रीदना है तो आप, अभी तो ये रूल्स मात्र Delhi में आए हैं, लेकिन अगर आप जाते हैं हरियाणा की तरफ तो वहाँ पे भी अब builder floors का वे fourth floor तक बनाना अलाउड नहीं है। हाँ, अगर आपको आसपास Delhi से बाहर इन्वेस्टमेंट करनी है builder floors में तो आप वैशाली जा सकते हैं, कौशाम्बी जा सकते हैं जो नियर बाय पड़ता है, Delhi से टच में है। साथ में वहाँ आपको शायद रिजनेबल रेट में मिल जाए, क्योंकि वहाँ ऐसे कुछ रूल्स अभी पास नहीं हुए हैं। अभी Delhi के अंदर ही सुप्रीम कोर्ट ने ये रूल्स जो है निकाले हैं। तो बेसिकली अब इफ़ेक्ट तो इसी तरीके से ही कर रहा है कि अब मार्केट में प्राइजेस बढ़ेंगे, होम बायर्स की थोड़ी सी टेंशन बढ़ जाएगी, क्योंकि जहां आप बात करूं नॉर्मल एरियाज़ की जो अनऑथराइज कॉलोनीज़ हैं उसके अंदर ना बहुत सस्ते में यूनिट्स मिल जाया करती थी। अगर मैं बहुत बड़ा एग्जांपल दूं आपको उत्तम नगर का, तो द्वारका से टच में है उत्तम नगर, द्वारका मोड़, जनकपुरी। अगर मैं इनके अनऑथराइज कॉलोनीज़ की बात करूँ तो पचास पचास गज के यूनिट्स वहाँ पे ना बहुत सस्ते में मिल जाया करते थे। फॉर एग्जांपल आपको 25 लाख, 30 लाख, 35 लाख, 40 लाख के अंदर अंदर मिल जाया करता था। लेकिन अब इसके भी रेट्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगे। अब आपको जो 50 गज का एक यूनिट है वो आपको कम से कम अगर मैं अंदाज़ा भी लगाऊं तो आपको 60-70 लाख तो बढ़ेगा ही, क्योंकि जो बिल्डर्स एक फ्लोर पे 50-50 गज के दो यूनिट बना के बेचा करते थे, अब उनको एक ही यूनिट बनाना है तो जाहिर सी बात है प्राइस तो बढ़ेगा। आपको फैसिलिटी भी थोड़ी सी मिल जाएगी कि आपका एरिया बढ़ जाएगा। अब भी अगर आप इन एरियाज़ में जाओगे ना, जो पहले से बने हुए हैं builder floors, अब जो भी बने हैं उनके अंदर आपको स्पेस भी नहीं मिलेगा। उन्होंने स्पेस को भी इस तरीके से यूटिलाइज कर रखा है कि आपको प्रॉपर अगर 100 मीटर का प्लॉट साइज है तो 100 मीटर के अंदर अंदर, यानी कि कोई भी जगह ना छोड़ के पूरे प्लॉट साइज पे घर बना देते थे, फ्लैट्स बना देते हैं, जिसके कारण थोड़ी सी चीज़ें इधर उधर हो जाती है। हाँ, जाहिर सी बात है सस्ती चीज़ें भी मिल रही है, लेकिन अब तो टेंशन्स तो बढ़ेगी ही बढ़ेगी, क्योंकि अब आप बिल्डर्स मात्र 50 मीटर में सिर्फ और सिर्फ 3 फ्लोर ही बना सकते हैं, 3 इंडिपेंडेंट यूनिट ही बना सकते हैं। इस तरीके से 100 मीटर या 100 गज की बात करूं तो उसके अंदर सिर्फ 4 यूनिट्स ही बनेंगी। कहीं ना कहीं फैसिलिटीज़ बढ़ी हैं आपके लिए, लेकिन प्राइजेस भी बढ़े हैं। बिल्डर्स अपना मार्जिन निकालेंगे, अपने मार्जिन निकालने के लिए जाहिर सी बात है प्राइस डबल कर देंगे। इसके कारण देश की राजधानी Delhi में बहुत ज़्यादा हलचल मची हुई है।
तो अभी जितनी न्यूज़ हमारे सामने आई है मैंने आपके साथ शेयर की है। आगे कोई भी अपडेट आता है मैं आपको बताती रहूँगी, तो आप हमारे चैनल में बने रहिएगा। तो चलिए मैं आपसे मिलती हूँ नेक्स्ट अलग वीडियो में। और अगर आपकी इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, इस नोटिफिकेशन से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो, तो आप मुझसे कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर, या फिर आप कमेंट भी कर सकते हैं। तो ऐसे ही कुछ न्यूज़ देखने के लिए हमारे चैनल पे बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं आपसे मिलती हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार एंड स्टे सेफ।